Hello everyone, welcome to my channel. मैं Yoshi pooja. आज मैं आपको ये Border design बनाना बताऊंगी। ये एक फंदा सीधा और एक फंदे उल्टे का ये Border design है। इस डिज़ाइन को आप फुल स्वेटर्स में भी डाल सकते हैं। ये दोनों साइड से और सेम आता है, फ्रंट से भी और बैक से भी। ये मैंने 26 के करीब फंदे डाल के रखे हुए। ये मैं पहली सिलाई है जो है इधर से ये राइट साइड है, इधर से ये रॉन्ग साइड है। तो जो ये मेरी सिलाई है ये बैक साइड है, तो इसको मैं पूरी को उल्टी ही निकाल लूँगी बैक साइड से। तो ऐसे निकाल के मैं इसको कंप्लीट कर लूँगी। राइट साइड आ गए, ये हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो है। तो हम पहला फंदा स्लिप करेंगे, इसमें धागा अपनी साइड करेंगे और ये दूसरा फंदा ये इस ऐसे घुमा के सामने को, सिलाई के सामने को लेके आएंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। धागा पीछा पीछे ले जाएंगे, आगे से सिलाई डाल के इधर से ऐसे करके इसे पीछे ले जाएंगे और ये इस साइड से ये इस तरह से हम इसे धागे को लेके आएंगे ऊपर से सिलाई के। फिर धागा अपनी साइड ले आएंगे, फिर से ऐसे ही करेंगे, से आगे से धागा ले जाकर निकाल लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, इधर से ऐसे सिलाई डालते हुए ऐसे करके इस तरह से घुमा अपना ऐसे निकाल लेंगे। फिर धागा अपनी साइड ऐसे करके इस तरह से निकाल लेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, इस तरह से लेके इसको सिलाई के पास को। ऐसे ही हम रिपीट करते चले जाएंगे इस तरह से, ऐसे करके हम इसे पूरी अपनी सिलाई को निकाल लेंगे।
ये हमारा उल्टा फंदा है लास्ट में, ये उल्टा फंदा है तो हमने इसको भी ऐसे करके निकाला है। अब हम बैक साइड आ गए हैं, ये पैटर्न की हमारी सेकंड रो है। तो जैसे हमने फ्रंट किया है वैसे हमें बैक करना है। जो हमारे फंदे सीधे हैं, पहला फंदा तो ये हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। जो हमारे फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा निकालना है, जो सीधे हैं बैक साइड से उन्हें सीधा निकालना है। तो हमारा ये फंदा उल्टा आ रहा है तो इसको हमें उल्टा ही निकालना है, सेम ऐसे ही निकालना है। आगे को फंदा ले जाके ऐसे करना है, फिर धागा पीछे ले जाके ये हमारा फंदा सीधा है तो इधर से ऐसे सिलाई डाल के थोड़ी टाइट निकलती है,
तो आप अपने फंदे थोड़े लूज रख सकते हो।
इस तरह से धागा ले जाएंगे अपना सिलाई के ऊपर को, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। ये फंदा उल्टा है, इसको ऐसे ही हम उल्टा बनाएंगे। फिर धागा पीछे ले जाएंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, सिलाई के ऊपर को ऊन ले जाते हुए धागा आगे करेंगे, इस तरह से निकालेंगे, धागा पीछे करेंगे, सिलाई के ऊपर को धागा ले जाके इस तरह से निकाल लेंगे। वैसे ही पूरी रो रिपीट करते रहेंगे। ये लास्ट का फंदा बैक साइड से ये हमारा उल्टा है तो इसको ऐसे करके निकाल लेंगे। फिर हम फ्रंट साइड आ गए, ये हमारे पैटर्न की थर्ड रो है। तो पहला फंदा हम ऐसे ही स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, ऐसे करके हम इसे निकाल लेंगे, धागा पीछे करेंगे, इधर से सिलाई ऐसी सिलाई लेके पीछे करके इस तरह से घुमा के हम इसे निकाल लेंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, सिलाई के ऊपर आ सामने को, सिलाई के सिलाई के सामने को ऐसे करके हम इसको निकाल लेंगे, धागा पीछे करेंगे, और इस तरह से करके ये निकाल लेंगे। तो इसी तरह से अपनी ये पूरी रो हम कंप्लीट कर लेंगे और आगे बैक साइड देखते हैं। ये हम बैक साइड आ गए हैं। ये हमारी फोर्थ रो है। तो हम पहला फंदा ऐसे ही स्लिप करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे। जो ये हमारा उल्टा फंदा है उसको उल्टा निकाल लेंगे, जो सीधा है बैक साइड से उसे सीधा निकाल लेंगे। तो सेम वही पैटर्न रिपीट करना है जो हमने फ्रंट साइड किया है। तो धागा इसे घुमा के फिर धागा पीछे कर लेंगे, इस तरह से यहाँ से सिलाई डाल के और इस तरह से हम इसको फंदे को निकाल लेंगे सीधे को। धागा अपनी साइड करेंगे, ये हमारा उल्टा फंदा है, इसको हम उल्टा निकाल लेंगे, धागा पीछे करेंगे और ये इस तरह से करके हम इसी तरह से ये हमारी हम पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। ये हम फ्रंट साइड आ गए हैं, ये हमारी फिफ्थ रो है। तो हम सेम ऐसे ही बनाएंगे। पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, ये उल्टे फंदे को हम ऐसे ही उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और ये सीधे फंदे को इस तरह से हम ये सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, ये उल्टा फंदा इसे उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। इसी तरह से हम अपनी ये ट्वेंटी रोज कंप्लीट कर लेंगे। देखना ये थोड़ा थोड़ा हमारा डिजाइन अब दिखने लगा है बन के, देखना थोड़ा ही दिख रहा है, ज़्यादा नहीं अभी दिख रहा है। नहीं, ट्वेंटी रो कंप्लीट कर लिया। ये बन के देखो इस तरह से दिख रहा है। इसमें ये होता है जो ये हमारी ये फली है ये फटती नहीं है, सेम ऐसे कितना भी खींच जाए हमारा बॉर्डर पर ये सेम ऐसे ही रहती है। ये देखने सुंदर लग रही है। ये मेरी थ्री प्लाई वाली ऊन थी तो मैंने इसमें ये बनाया है, इसमें भी सुंदर दिख रहा है। ये मेरी नॉर्मल ऊन थी तो मैंने इसमें भी बनाया है तो ये भी अच्छा लग रहा है। इसमें मैंने ये बारह नंबर की सिलाई यूज करी है और थ्री प्लाई वाली ऊन में मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज करी है। आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.